हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम संस्कृत के द्वितीय पाठ अमात्रिक शब्द के बारे में पढ़ेंगे। अमात्रिक शब्द मतलब bina matra ke shabd. यहाँ पर अब हम दो अक्षरों से मिले हुए शब्द को पढ़ेंगे। सबसे पहले दो वर्णः शब्द, इसका मतलब दो अक्षरों से बने हुए शब्द, जैसे एकः, एकः, एकः मतलब एक। यहाँ पर दो वर्ण यूज हुए हैं, ए और कह, इनको मिलाकर बन गया एकः। एकः मतलब नंबर वन। पथः मतलब क्या बन गया? पथः मतलब रास्ता। रथः रथ। इसके बाद ख र ह खरह, खरह मतलब गधा। अ ज ह, दो वर्ड हो गए, दो लेटर्स हो गए, इनको मिलाकर एक शब्द बना अजह। अजह मतलब बकरी। प यह, पयह मतलब पीने की चीज। तो इस तरह से बच्चों देखा किस तरह से हम दो अलग-अलग लेटर्स को जोड़कर नए शब्द बनाते हैं। अब हम कुछ और शब्द पढ़ते हैं। खगः खगः, गजः, वटः, नद्यः, करः, शदः, झषः, पटः, नरः और नलः। तो इस तरह से इनको पढ़ा जाता है। अब हम चार, तीन और चार अक्षरों वाले शब्दों को पढ़ते हैं। जैसे पहले चित्र में हम देख रहे हैं क्या है ये पत्ता। पत्ते को हम संस्कृत में क्या बोलते हैं? पत्रम। तो यहाँ पर तीन वर्ण जुड़ते हैं, प त्र म, तो मिलकर क्या बन गया? पत्रम। अ श वह, क्या बन गया? अश्वः मतलब घोड़ा। म क रह, मकरह, मकरह मतलब मगरमच्छ। इसके बाद च म स, क्या बन गया? चमसह मतलब चम्मच। क म ल म, कमलम, कमलम मतलब कमल का फूल। न ग र म, क्या मिलकर बना? नगरम। तो इस तरह से तीन और चार अक्षरों को जोड़कर हम कुछ शब्द बनाते हैं। आइए अब हम कुछ और शब्दों के बारे में पढ़ते हैं। फलम फलम, हलम हलम, छत्रम छत्रम, जलम जलम, वनम वनम, अहम अहम, चटकः चटकः, भवनम भवनम।
न य न म नयनम, नयनम मतलब आँखें। औषधम औषधम, औषधम मतलब दवाइयाँ। तो इस तरह से बच्चों हम तीन और चार अक्षरों के शब्द को पढ़ते हैं। अब हम कुछ अभ्यास करते हैं। अभ्यास मतलब एक्सरसाइज। जैसे अब यहाँ पर कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, लेटर्स को जोड़कर हमें वर्ड्स लिखने हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन में श दह, तो इसको मिलाकर क्या बनेगा? शदह। नेक्स्ट पटह पटह, वनम वनम। इस तरह से हम अब जैसे चार अक्षर वाला देखते हैं, न ग र म नगरम, तो इसको हम इन सबको एक साथ लिखकर एक वर्ड बना देते हैं, नगरम। तो इस तरह से बच्चों हम अलग-अलग लेटर्स को जोड़कर दो, तीन और चार अक्षर के शब्दों को बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, इनको पहचान कर उनके संस्कृत में नाम लिखते हैं। जैसे पहला क्या बना है? चम्मच। चम्मच को हम क्या लिखते हैं संस्कृत में? च म सह, चमसह। नल को क्या लिखते हैं बच्चों? नलह। चिड़िया को क्या लिखते हैं? चटकह। तो इस तरह से कमल को क्या लिखते हैं? कमलम। तो इस तरह से पिक्चर को देखकर हम कुछ अलग-अलग लेटर्स को जोड़कर हम नया शब्द बना सकते हैं। तो बच्चों इस तरह हमने इस लेसन में क्या सीखा कि दो अक्षरों वाले शब्द, तीन अक्षरों वाले शब्द और चार अक्षरों वाले शब्द को किस तरह से लिखा और पढ़ा जाता है।